नमस्ते दोस्तों, आज हम अरबी के पत्ते के पकौड़े बनाएँगे जो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। बिल्कुल भी नहीं किनकिनाएँगे, जो इस तरह से बनाएँगे तो किनकिनाहट बिल्कुल नहीं आती है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए सबसे पहले अरबी के पत्ते ले लिए हैं। ये दस पत्ते हैं। थोड़ा सा ये पीले कलर के हो गए, उनको निकाल देना है। इस तरह से साफ़ कर लेना है। हरे हरे ही पत्ते लेना है। जो इस तरह से दागी है उनको हटा देना है। ये पत्ते बहुत ज़्यादा बाज़ार से लाए हैं, इसलिए ज़्यादा अच्छे नहीं हैं, क्योंकि बाज़ार में ताज़ी चीज़ें नहीं मिलती पत्ते वाली, थोड़ा सा बासी हो जाती हैं। देखिए थोड़ा सा पत्ते ख़राब भी लग रहे हैं, लेकिन इनको सबको निकाल देना है। बढ़िया सा फ्रेश पत्ता लेना है बीच वाला। अब इनको तीन चार पानी से धो लेना है बढ़िया सा, जिससे बढ़िया से साफ़ हो जाएँगे। देखिए इस तरह से पत्ते हमने काट दिया है। बढ़िया सा हरा हरा ही पत्ता लिया है और अच्छे से साफ़ कर लिया है। तीन चार पानी से बढ़िया सा धो लेंगे। इसमें इनमें पानी बिल्कुल नहीं टिकता है, अलग हो जाता है पानी। देखिए और इस तरह से धो लेना है। ये पकौड़े खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं बारिश में, बहुत अच्छे लगते हैं, सबको बहुत पसंद आते हैं। अब इनको काट लेना है और हल्का सा बॉयल करना है इनको, जिससे जो किनकिनाहट होगी वो निकल जाएगी। इसमें नमक डाल देना, थोड़ा सा पानी डाल देना, जिससे बॉयल हो जाएँगे। इस तरह से बनाएँगे तो बिल्कुल किनकिनाता नहीं है पकौड़ा, बहुत अच्छा लगता है। देखिए बॉयल कर लिया है, बस इतना ही पकाना है। अब इसको निकाल के ठंडा कर लेना है। देखिए किनकिनाहट इस पानी में चली गई है। अब सिलबट्टा धो लेना है, इसमें चने की दाल और चावल को पीस लेना है, जो हमने भिगो दिया था पहले से ही। इससे बहुत टेस्टी पकौड़े बनते हैं। बेसन से बनाएँगे तो इतना अच्छा नहीं बनता जितना इस तरह से बनाएँगे तो बहुत अच्छा लगता है। हरी मिर्च, लहसुन, जीरा, हींग, लाल मिर्च ले लिया है, इनको साथ में पीस लेना है। चावल से कुरकुरापन हो जाता है पकौड़े में, जो बहुत अच्छा लगता है। बढ़िया सी दरदरी दाल पीस लेना, बहुत महीन नहीं पीसना है। देखिए पिस चुकी है, अब इसको निकाल लेना एक कटोरे में।
पत्ते भी ठंडे हो चुके हैं, इसमें हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और नमक मिला देना, थोड़ा सा आमचूर पाउडर मिला देना है और हींग। वही दाल चावल डाल देना इसमें पिसा हुआ और अच्छे से मिक्स कर देना है। इन पत्तों में किनकिनाहट बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन बॉयल करने से किनकिनाहट चली जाती है। देखिए अच्छे से मिक्स भी हो गया है। अब इनके पकौड़े बना सकते हैं या फिर बड़ा शेप में बना सकते हैं, जैसे चाहें वैसे बना सकते हैं। हमने टिक्की शेप में बना लिया है, जो बहुत अच्छा लगता है खाने में, देखने में भी अच्छा लगता है। और मीडियम आंच पे इनको तलना है, जिससे बढ़िया से दाल चावल भी पक जाएंगे, कच्चे नहीं रहेंगे और क्रिस्पी हो जाएंगे। बढ़िया से लाल लाल होने तक इनको पका लेना है। ये चाय और चटनी के साथ बहुत अच्छे लगते हैं। बारिश में तो इनका टेस्ट ही लगता है अच्छा, क्योंकि बारिश में ही ये पत्ते आते हैं। देखिए बढ़िया से कलर में आ चुके हैं, अब इनको निकाल लेना है और गरम गरम सर्व कर देना है। ऐसे ही एक घान के और बचे उनको भी बना लेना है। देखिए ये भी पक चुके हैं, इनको भी निकाल लेना है। एक बार ज़रूर बनाइएगा इस तरह से पकौड़े, बहुत अच्छे लगते हैं, ज़्यादा झंझट भी नहीं है, बहुत आसानी से बन जाते हैं। देखिए कितने कुरकुरे बने हैं और बहुत स्वादिष्ट बने हैं। अब इनको चटनी के साथ सर्व कर देना है। ये आम की खट्टी चटनी है, बहुत टेस्टी लगती है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक रखिए ढेर।